दोस्तों ABC COACHING यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी मन लगाकर कर रहे होंगे। और इस बार भी आपको बोर्ड की परीक्षा में अच्छा से अच्छा मार्क्स लाना है, 90% जो है आपको अंक जो है ज्ञान करने हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में कक्षा ग्यारहवीं आर्ट्स के विषय Geography अर्थात भूगोल के most important VVI objective question बताने वाला हूँ, जो कि आपकी बोर्ड की परीक्षा में लगभग क्वेश्चन जो है टच होंगे। इस वीडियो में बताए गए सभी क्वेश्चन को जो है आप अपने कॉपी में नोट करते जाएं। और दोस्तों एग्जाम से पहले, जी हाँ दोस्तों, एग्जाम से पहले जो है इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। इससे कई सारे क्वेश्चन आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन आप हमारी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया है कि इनमें से कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? मरकरी कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी में दिया हुआ है। ठीक, मरकरी यानी कि बुध। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखें तो यहाँ लिखा है कि हिमालय के किस भाग में करेवा भूआकृति पाई जाती है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, आपको मैंने पहले भी बताया था और ये रिपीटेड क्वेश्चन भी है। तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा कश्मीर हिमालय। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखें तो लिखा है निम्नलिखित में से किस कितने भारत के जीवमंडल नीचे यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त है। तो दोस्तों इसका भी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि चार। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका जो है डी यानी कि चार जो है, चार जो है भारत के जीवमंडल नीचे यूनेस्को द्वारा जो है मान्यता प्राप्त है। ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। ये क्वेश्चन जो है काफी वीवीआई है और रिपीटेड क्वेश्चन भी है और ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है और इस बार भी एग्जाम में पूछे जाएंगे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे चौथा नंबर दिया है कि क्रमबद्ध भूगोल का प्रतिपादन किसने किया। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हेम्बोल्ट ने। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर होगा। अगला सवाल पांचवा नंबर है कि नर्मदा और ताप्ती नदियां बहती है। तो यानी कि नर्मदा और ताप्ती नदियां जो बहती है वो किस से किस दिशा की ओर बहती है, ये आपको यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहला ऑप्शन दिया है पश्चिम से पूर्व की ओर, दूसरा दिया है पूर्व से पश्चिम की ओर, तीसरा है उत्तर से दक्षिण की ओर और चौथा है दक्षिण से उत्तर की ओर। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा पूर्व से पश्चिम की ओर, क्योंकि नर्मदा और ताप्ती नदी जो है वो पूर्व से लेकर पश्चिम की ओर जो है बहती है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी जो है ये राइट आंसर होगा। इसको अच्छे से कॉपी में नोट कर लें। अगला क्वेश्चन छठा नंबर है, कहता बाढ़ आने के कारण नहीं है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे चार चार गो ऑप्शन दिया गया है। पहला दिया गया है भू भू भूखल भूखलन, सुनामी, भारी वर्षा और जैविक आपदा। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन कहा गया है कि बाढ़ आने के कारण जो है नहीं है, या कारण नहीं पूछा गया, ये पूछा गया कि बाढ़ आने के कौन सा कारण जो है नहीं है जो कि इससे संबंध नहीं रखता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा जैविक आपदा, क्योंकि जैविक आपदा, ठीक है, यानी कि बायोलॉजिकल जो है डिस्टर्ब जो है ये क्या है, ये बाढ़ आने का कारण नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए सातवां नंबर दिया है कि रेगड़ मृदा का दूसरा नाम है। तो रेगड़ मृदा का दूसरा नाम क्या है? काली मृदा, ठीक है, ब्लैक सॉइल, इसको अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। अगला सवाल है निम्नलिखित में से किस सागर में लवणता सबसे अधिक है? तो इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए लाल सागर, यानी कि रेड सी में जो है ये लवणता जो है सबसे ज़्यादा है, यानी कि लवण जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी मानव भूगोल की शाखा है? ये नौवां नंबर जो क्वेश्चन है ना, ये काफी बीबीआई है और रिपीटेड क्वेश्चन भी है। तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा सामाजिक भूगोल, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यानी कि सोशल ज्योग्राफी। अगला क्वेश्चन दसवां नंबर है कि सुनामी शब्द की उत्पत्ति हुई है। तो सुनामी शब्द की जो उत्पत्ति है वो जापानी है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा जापानीज। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, कहता है लेटराइट मिट्टी का निर्माता है, यानी कि लेटराइट जो मिट्टी है उसका निर्माण कैसे हुआ है ये आपको बताना है। तो दोस्तों आपको मैंने पहले भी इसके बारे में बताया हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा निक्षालन के द्वारा, ठीक है, यानी कि लैंचिंग के द्वारा जो है ये क्या हुआ है, लैटराइट मिट्टी का जो है निर्माण हुआ है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल बारह नंबर दिया है कि इनमें से किस कारण भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतलकालीन वर्षा होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कोयला तथा पेट्रोलियम प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है, तो यानी कि किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है ये तो आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, क्योंकि यह जो है ना ये अवसादी चट्टान में पाया जाता है। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है अवसादी चट्टान, ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग जो है कॉपी में नोट कर लें। और देखिए अगला क्वेश्चन चौदह नंबर दिया है, कहता कि कौन सी गैस सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है तथा पार्थिव गैस के लिए अपारदर्शी है। तो दोस्तों चौदह नंबर को जो आंसर होगा वो हो जाएगा option number D carbon dioxide, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह प्रक्रिया कौन सी है जिसके द्वारा जल द्रव से गैस में बदल जाता है। तो देखिए ये तो छठा वाला सवाल है, छठा में छठा में है, सतवां, आठवां, नौवां में पूछा गया था और ये भी आप लोगों को ऑलरेडी मालूम ही होगा। तो यहाँ पे यह है कौन सी प्रक्रिया उसको कहते हैं जो कि जल जो है द्रव से सीधा जो है गैस में बदल जाता है, यानी कि कोई द्रव है, ठीक है, वो जल जो है वो द्रव से सीधा, मतलब जल क्या है एक द्रव में हुआ और द्रव से वो सीधा जो है गैस में बदल जाता है, तो उस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको हम लोग कहते हैं वाष्पीकरण, ठीक है, यानी कि सीधा गैस में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को हम लोग वाष्पीकरण कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल देखिए सोलह नंबर दिया है कि वायुमंडल के कौन से परत का संबंध मौसमी परिवर्तन से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा क्षोभ मंडल, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है भूकंप मापने के मापने में प्रयोग किया जाने वाला यंत्र है, यानी कि भूकंप जो है किस यंत्र से मापा जाता है उसका नाम आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सीमोग्राफ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका जो है सी सही आंसर होगा। अगला सवाल है 18 नंबर, जिसमें दिया है कि इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन क्या है, ग्रीन हाउस नहीं है। अगला सवाल है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु है, तो इसका आंसर हो जाएगा इंदिरा बिंदु, ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर होगा। अगला सवाल बीसवां नंबर है, कहता है कि मैदान के भौतिक लक्षण हैं, तो इसको अच्छे से आप लोग जो है याद कर लीजिए, रिपीटेड क्वेश्चन है और ये काफ़ी बार पूछा भी गया है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इनमें से सभी, क्योंकि देखिए मैदान के भौतिक लक्षण जो है वो बाबर भी है, बांगर भी है और तराई तथा खादर भी है, तो इसलिए दोस्तों इनमें से सभी, इसका जो है सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से याद करेंगे, अच्छे से दिमाग में रखिएगा। अगला सवाल है कि चक्रवात की आंख होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, ये काफी वीवीआई है, इसका आंसर हो जाएगा शांत तथा मेघ रहित होती है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है भारत के मानसून प्रवेश करता है, तो भारत जो है कब मानसून प्रवेश करता है, किस महीने में करती है, ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो इसका आंसर जाएगा दोस्तों जून महीने में जो है भारत में मानसून जो है प्रवेश करती है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति हुई है, तो रूपांतरित चट्टानों की जो उत्पत्ति हुई है वो हुआ है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान दोनों से हुई है, तो यानी कि ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों अगर ऑप्शन में जो है एक ही दिया जाए तो आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर आग्नेय चट्टान दे दिया जाए तो वही आपका आंसर हो जाएगा, अगर अवसादी चट्टान रहेगा तो वो आंसर हो जाएगा, यानी कि दोनों अगर दिया जाए तो दोनों आंसर हो जाएगा। दोनों आपको याद रखना है कि आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान रूपांतरित में जो है रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति हुई है, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, यहाँ पे चौबीस नंबर दिया गया है, इनमें से कौन जो है लक्षद्वीप की राजधानी है, तो इसका आंसर है दोस्तों कवरत्ती, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी जो है सही आंसर होगा, ठीक है, इसको अच्छे से कॉपी में नोट कर लीजिए। और दोस्तों मुझे कमेंट करके बताएंगे अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आता तो मैं एक्स्ट्रा मैं आपको जो है अच्छे से आपको समझा दूंगा, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो और अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी आप लोगों का बेहतर हो और आपने जो टारगेट रखा है इस बार वो भी टारगेट इस बार भी कंप्लीट करनी है, क्योंकि पिछले कई वर्षों से मैंने आप लोगों का जो है हेल्प किया हूं और हमेशा करता रहूंगा, इसलिए आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। चलिए आगे देखते हैं, पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम दूरी क्या है। तो दोस्तों पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम जो दूरी है वो है अपुस, ठीक है, यानी कि पैरजी। तो ऑप्शन नंबर आपका जो बी है वो आपका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि चट्टानों में पाए जाने वाले लोहांश के साथ ऑक्सीजन मिलाकर निम्नलिखित में से क्या बनाई जाती है। यानी दोस्तों यहाँ पे ये कह रहा है कि चट्टानों में जो पाए जाने वाले लोहा के जो अंश होते हैं, लौह जो अंश होते हैं, उसमें अगर ऑक्सीजन को मिला दिया जाए तो उससे क्या बनेगी। तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और आप लोगों को ये भली भांति पता ही होगा, क्योंकि ये जो है आयरन ऑक्साइड बन जाएगा, ठीक है, यानी कि आयरन ये हो गया लोहा और ऑक्सीजन हो गया। आयरन और ऑक्सीजन को अगर संयोग किया जाता है यानी कि अभिक्रिया कराई जाती है तो वो हो जाता है आयरन ऑक्साइड। तो ऑप्शन नंबर आपका बी में दिया हुआ है आयरन ऑक्साइड, ठीक है, तो ये आपका सटीक आंसर हो जाएगा, इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन 27 नंबर दिया है कि इनमें से कौन से राज्य में गुरु शिखर पर्वत जो है अवस्थित है, तो इसका आंसर आएगा राजस्थान, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है वे प्रजातियां जो स्थानीय आवास की मूल जैविक प्रजाति नहीं है लेकिन उस तंत्र में स्थापित की गई है, तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी विदेशज प्रजातियां, ऑप्शन नंबर आपका सी जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल 29 नंबर है, कहता है कि जैविक अपक्षय में सम्मिलित है, तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, क्योंकि दोस्तों जैविक अपलक्ष्य में जो है जीव जंतु भी आते हैं, वनस्पति भी आते हैं और कृषि भी आते हैं, तो इसलिए दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा इनमें से सभी हो जाएगा। अगला सवाल है कि विली विलेज है, यानी कि विली और विलेज क्या है ये आपको यहाँ पे पूछा गया है, तो विली और विलेज जो है ये एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे, ट्राइपोलिक साइक्लोन है, इसको अच्छे से आप लोगों को नोट कर लेना है, याद रखना है। अगला सवाल देखें तो लिखा है निम्न में से कौन सा मुख्य प्लेट है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना सवाल कुछ अजीब है, लेकिन यह जो है एग्जाम में पूछा जाता है, इसको अच्छे से आप लोग जो है नोट कर लीजिए कॉपी में। चलिए इसका आंसर मैं आपको बता दूं देता हूं कि इसमें से जो मुख्य प्लेट है वो है अफ्रीकन प्लेट, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लटकती, लटकती घाटी निर्मित, निर्मित होती है, तो यानी कि लटकती घाटी जो है वो किससे निर्माण होता है, तो इसको तो मैंने आपको पहले भी बताया था, क्योंकि हिमाक्षित क्षेत्र में जो है यह निर्मित होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, हिमाक्षित क्षेत्र। अगला सवाल यहाँ पे देखिए मानचित्र से दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है कि दिए गए मानचित्र में कौन सी झील दिखाया गया है। तो दोस्तों आप ध्यान दीजिए, ये जो आप यहाँ पे देखें, ये जो यहाँ पे मानचित्र में भारत की आकृति में दी गई है, इस झील का आपको नाम बताना है। तो यहाँ पे चार गो ऑप्शन दिया गया है, तो इसका जो सही आंसर होगा ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये जो है चिल्का झील है, ठीक है, याद रखेंगे यह क्या है, एक चिल्का झील, यहाँ पे जो आकृति दी दी गई है। चलिए अगला सवाल देखिए, चौंतीस नंबर यहाँ पे दिया गया है कि दिए गए मानचित्र में कौन सी नदी दर्शाई गई है। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिए पिक्चर में, और इस जगह आप देखें तो यहाँ पे जो कहा गया है कि इस जगह जो है ये कौन सी जो है नदी को दर्शाया गया है। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यहाँ पर जो है इस जगह जो है ये कावेरी नदी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि छायांकित भाग द्वारा किस मृदा प्रकार को दर्शाया गया है। तो इसका आंसर जाएगा काली मृदा, क्योंकि आप यहाँ पर देखें यह किस क्षेत्र में है और यहाँ पर जो है इस क्षेत्र पर जो है सिर्फ काली मृदा ही पाई जाती है, तो इसलिए उसका जो है सटीक आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। ठीक है, इस वीडियो में पैंतीस क्वेश्चन मैंने आप लोगों को ज्योग्राफी का बताया है, भूगोल का बताया है। इन सभी क्वेश्चन को आप एग्जाम से पहले रट लीजिएगा, इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे और आप मुझे जो है एक भी ये कमेंट नहीं आना चाहिए कि सर एग्जाम में हम तो गए लेकिन भूल गए, ये ऐसा नहीं होना चाहिए और आपको करना भी नहीं है। आपको सभी क्वेश्चन को अच्छे से आप लोगों को जवाब देना है, अच्छे से आपकी तैयारी रहनी चाहिए ताकि आप बोर्ड एग्जाम में जो है अपना टारगेट जो है पूरा कर सके। और दोस्तों आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेंगे। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि इसी प्रकार से जो है बोर्ड एग्जाम की तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को लगातार कराई जाए और आप लोगों को टाइम टू टाइम जो है आपको वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।